रणबीर और आलिया की शादी के बाद सबके जुबा पर एक सवाल था कि इतनी बड़ी कपूर फैमिली और इतने इनके फैंस सब लोग इनके बारे में जानना चाहते हैं, फिर शादी को इतना प्राइवेट और इतना बंद बंद, इतना सीक्रेट रखकर क्यों किया गया? इनफैक्ट शादी के एक दिन पहले तक नीतू सिंह ने शादी के बारे में बात नहीं की और कहा कि कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, मना ही कर रहे थे, जबकि सब तरफ मीडिया में बात थी कि शादी हो रही है। फाइनली अब नीतू सिंह ने रिवील किया है क्यों बेटे रणबीर ने अपनी शादी को इतना सीक्रेट रखा। नीतू सिंह ने कहा कि रणबीर इतने सोशल नहीं है, वो ज़्यादा लोगों में घुलते मिलते नहीं हैं। साथ ही उनका मानना है कि बतौर एक्टर पब्लिक तक उनकी वो बातें पहुंचनी चाहिए जो, जो वो प्रोफेशनली कर रहे हैं, यानी कि कौन सी फिल्म आ रही है, क्या कर रहे हैं। प्राइवेट लाइफ की बातें वो ऑडियंस को नहीं बताना चाहते हैं और उसे एक मिस्ट्री, एक राज ही रखना चाहते हैं। नीतू सिंह का ये भी कहना है कि बतौर एक्टर ऑडियंस उन्हें थिएटर में देखने जा सकती है, वही काफ़ी है। वो ये नहीं चाहते कि ऑडियंस उनके घर के अंदर की videos देखे जिसमें वो डांस कर रहे हैं, अपने पर्सनल स्पेस में आलिया भट्ट के साथ एंजॉय कर रहे हैं, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कर रहे हैं। ये सब वो ऑडियंस को नहीं दिखाना चाहते थे, इसीलिए इस शादी को इतना ज़्यादा प्राइवेट रखा गया। हालांकि इस बात को नीतू कपूर ने खुद से कनेक्ट करते हुए बताया कि रणबीर वैसे ही है जैसे ऋषि कपूर है। हम भी हमारी शादी में यही चाहते थे कि ज़्यादा चीज़ें बाहर ना जाए और बहुत ही प्राइवेट रखने की कोशिश की थी। हालांकि तब तो पापराजीज भी नहीं थे तो इतनी प्रॉब्लम नहीं आई, लेकिन आज की डेट में शादी को इतना प्राइवेट रखने में थोड़ी तकलीफ आती है। तो रणबीर कपूर के कारण ही इस शादी को प्राइवेट रखा गया। उनका मानना है कि बतौर एक्टर ऑडियंस उनकी फिल्में थिएटर में जाकर देखे और राज जो है वो राज रहना चाहिए पर्सनल लाइफ का। पर्सनल लाइफ की चीज़ें वो ऑडियंस तक नहीं पहुंचाना चाहते हैं, इसीलिए शादी को भी प्राइवेट रखा और ख़ुद भी किसी भी सोशल मीडिया हैंडल पर नहीं है। जबकि आज की डेट में कई सारे सेलिब्रिटीज़ अपने सोशल मीडिया हैंडल से करोड़ों कमा रहे हैं, खुद उनकी वाइफ आलिया भट्ट भी कमा रही है, लेकिन रणबीर इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करते हैं, इसीलिए इस शादी को इतना सीक्रेट रखा गया।